ईद पर चंडीगढ़ की सभी मस्जिदों में रौनक लगी। सेक्टर 20 के जामा मस्जिद और सेक्टर 26 के नूरानी मस्जिद सहित चंडीगढ़ की सभी मस्जिदों में मुस्लिम ने बड़ी संख्या में ईद की नमाज अदा की। नमाज अदा कर एक दूसरे को गले मिलकर ईद की मुबारकबाद दी। नमाज से पहले जामा मस्जिद सेक्टर 20 के इमाम मौलाना अजमल खान ने तकरीर में कहा, इस्लाम में खुशी मनाने के जो दो महत्वपूर्ण त्यौहार रखे गए हैं, एक ईद उल फितर, दूसरा ईद उल अजहा। अल्लाह का पसंदीदा महीना रमज़ान मुबारक के मुकम्मल होने के बाद खुशी मनाने के लिए ईद उल फितर का दिन लोगों को इनाम के तौर पर दिया जाता है।
एक महीने के रोज़े के बाद जब ये एक बहुत महत्वपूर्ण हमारा त्यौहार है, देश हिंदुस्तान में बहुत त्यौहार हैं, हम सभी को ये त्यौहार सिखाते हैं कि आपस में भाईचारा प्रेम बढ़े। और आज मैं ये दुआ करता हूँ कि सभी के ज़िंदगी में जैसे ईद की खीर होती है, ऐसी एक मिठास रहे, आपसी भाईचारा बढ़े और जो एक चांद की रोशनी होती है वो सभी के जीवन में रोशनी आए और हम सब मिलजुल कर रहें, देश मजबूत बने, आपसी जो तंग दिली की दीवारें होती हैं उनको तोड़ के आगे बढ़ता रहे देश।
हम ये कहना चाहते हैं, हमारा हिंदुस्तान जो है एक गुलदस्ता है और गुलदस्ते के अंदर हर कलर के जब फूल लगते हैं तो वो गुलदस्ता बहुत ही सुंदर और बहुत ही खूबसूरत लगता है। और हम लोगों का ये जो रमज़ान का महीना है, इसके अंदर हम लोग रोज़े रखते हैं, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं, तरावी पढ़ते हैं। इसके अंदर रोज़ों के अंदर बताया गया है कि सेल्फ़ कंट्रोल रखो, हिंदुस्तान के हम अच्छे नागरिक बनते हैं। हमें हिंदुस्तान वासियों से ये नहीं कहा गया कि सिर्फ हम मुसलमान हैं, मुसलमानों के ही लिए दुआ की जाए, पूरे हिंदुस्तान के लिए दुआ की जाती है। हिंदू हों या मुस्लिम हो या सिख हो या ईसाई हो, सारे धर्मों के लिए कि आपस में प्यार और मोहब्बत से रहे। इस ईद का जो कहा जाता मनाई जाती, इसमें ये होता है कि हम जो बिछड़े हुए दुश्मन भी ईद वाले दिन गले मिल जाते हैं। अब ऐसा माहौल हिंदुस्तान के अंदर पैदा हो गया कि हिंदू मुस्लिम ये वो, मैं अपनी तरफ से ईद के ऊपर उनको यही बात कहना चाहूँगा कि ये politics से उठ के हिंदुस्तान के जितने भी नवासी हैं, चाहे हिंदू हों या मुसलमान हों या सिख हों या ईसाई हों, सब आपस में भाईचारे से रहें।
मोहब्बत से रहें, प्यार से रहें। ये हिंदुस्तान एक आदमी का बनाया नहीं हुआ है। ये हिंदुस्तान के अंदर ऐसे ऐसे लोगों ने कुर्बानियाँ दी है, चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो। इसको गुलदस्ता बनाने में बड़ी मेहनत लगी है। मैं लोगों से यही गुजारिश करूँगा कि ये गुलदस्ता बना रहे और इस गुलदस्ते के अंदर जैसे फूल खिलते हम लोग खिलते रहें और इकट्ठे होकर मोहब्बत और भाईचारे से सारे लोग रहें और सबको ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद।
आज कोई सियासत का वक्त नहीं है, किसी भी टीका टिप्पणी का वक्त नहीं है। आज एक बहुत ही मुकद्दस दिन है, एक मोहब्बत का पैगाम देने का दिन है। हम सब पहले भारतीय बने, एक दूसरे से मोहब्बत करें। ये जो त्यौहार है ईद का, ये सब्र का त्यौहार है। इसमें सब्र किया जाता है, भूख से, प्यास से, पानी से, हर चीज़ की अहमियत का इसमें एहसास हो जाता है। ये जो ईद है ये राजा से लेकर रंक तक सभी इसको मनाते हैं और सभी रोज़े रखते हैं। इसका मेन मुद्दा ये होता है कि हमें सब्र, जो चीज़ें कुदरत ने नियामतें हमें दी हैं, जो बख्शी हैं, उनका एहसास हो सके, हमें किसी प्यासे का एहसास हो सके, किसी भूखे का एहसास हो सके, ताकि हमें पता हो। इसका मेन मतलब है मोहब्बत का पैगाम है। और आज कोई सियासत नहीं है, किसी भी कोई टिप्पा टिप्पणी नहीं है। सबको आपके चैनल के माध्यम से मेरी तरफ से ईद मुबारक, बहुत बहुत ईद मुबारक। और हम इस मुल्क को तरक्की की तरफ अग्रसर करें, सब मिल के इलेक्शन लड़ें। इलेक्शन एक हमारे देश का वो संविधान का एक नियम है, इसमें कोई वो नहीं है, जो भी खड़ा हो, जो जीता है वो हमारा लीडर होगा। इसलिए मैं आपको सबको एक बार फिर मुबारकबाद देता हूँ।
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें।